हेलो दोस्तों मेरा नाम है साहिल खंदर आप देख रहें इंट्रेक्शल इंडीज और आज हम एक कंसेप्ट के बार हम बात करेंगे यह टेक वाले लोगों के लिए जिनको टेक की जाला नॉलिज हर जो पसंद करते हैं नई टेक्नोलजी के बारे में यह टेक्नोलजी के बारे जब यह टेक्नोलजी परफेक्ट होगी तो मार्केट पूरी बदल जाएगी अभी हम क्या कहते हैं मेरे कंप्यूटर के अंदर 8GB RAM है 16GB RAM है 128GB RAM है जितनी भी RAM है अगर मैं आपको कहूं मैं आपको एक ऐसा कंप्यूटर बनाकर दूँगा जिसके अंदर RAM is infinite storage is infinite processing power is infinite कोई भी उस mobile phone के अंदर RAM होती है सब कुछ होता है अब मैं एको गेम खेल लिया मानके चलो उसके लिए मेरे को ग्राफिक काड़ की requirement होगी तीन चार चीज़ों की requirement होगी अब वो मेरे phone के अंदर है अम मेरा phone उन सबको use कर रहा है तो मेंने क्या किया ये सारी की सारी की computation है उसको वो cloud पर जाल दिया मतलब उपर सेटललाइट के अंदर एक ऐसा सर्वर पड़ा है जहां के अंदर अंधी रैम है अंदा सब कुछ है मैंने पैसे दे रखे एक स्पेसिफिक टाइप की प्लान के लिए जैसे हमारी वेबसाइट होस्टिंग का प्लान आता है वैसी हमारा कंप्यूट और है प्लान आयेगा हमने भाफ पर एक ले रखा है अब हमारे पास एक डिवाइस होगी एक फोन होगा जिसके अंदर नौर्मल प्रॉसेसिंग पावर होगी एक अच्छा डिस्प्ले होगा अब ये कंप्यूटर भी हो सकता है गैमिंग कनसोल हो सकता है डूनिया के कोई भ live streaming होगी, इसके लिए एक problem बहुत बड़ी है जो कि है internet connectivity अगर आपको 4K के अंदर 60fps के अंदर game खेलनी है PlayStation के अंदर, तो आपको अगर stream करवाना है इसी चीज़ को तो आपको net plan बहुत सही चाहिए होगा और आने वाले time में आप देख रहे हो दिली NCR के अंदर 1GBPS का plan भी आ गया है तो मुझे लगता है 2-3 साल के अंदर internet is not an issue internet की दिक्कत नहीं आने वाली तो आपको एक basic device चाहिए होगी जिसके अंदर basic चीज़े होगी, camera अच्छा होना जुरूरी है क्योंकि आपको photos कीचनी है storage के लिए cloud है आपके पास basic storage होगी अगर internet नहीं चलता है, कुछ भी नहीं चलता तो कुछ basic storage का रखो processing power basic रखो ताकि वो जो आपको streaming कर दी है वो stream हो पाए बस display 4K रखो जो रखना है वो रखो market खराब कर दो मैंने वीडियो देखी, साथ के साथ न्यूस पढ़ता रहा तो हमको पता है तो मैं पढ़ रहा था कि आरेवल टाइम में PlayStation 5 आने वाला है PlayStation 5 वालों ने कहा हम 2021 के अंदर निकालेगे तो Microsoft का जो Xbox है उसका 2 आने वाला है वो 2020 के अंदर आएगा और उनने ऐसा कहा है कि भाई ये आखरी Xbox होगा आखरी console होगा गेमिंग वाला इसके बाद हम streaming के उपर काम करेंगे streaming का मतलब वो ही Microsoft बहुत टाइम से इस प्रोजेट के उपर काम कर रहा है महाँ पे वो ही वाला जो मैं आपको cloud वाला पंगा आ रहा हूं एक laptop लेके गोमना जोगी बहुत पतला होगा जिसका battery backup बहुत ही अच्छा होगा अब उसके अंदर ही मैं normal से पतले से laptop के अंदर दबा के जोन सी game खेलना चाहूँगा वो खेलना हूँगा 8K आने वाले टाइम में मुझे ऐसा लगता है कि देख रहा हूँ यारब रोज का एग जीबी डेट जीबी दो जीबी मिलने लगया है हमारे देश के अंदर फोन के अंदर पुरी दुनिया के अंदर गहीं नहीं मिलता अगर आप तार वाले की बात करो तार के अंदर भी पता नहीं कितनी स्पीड है आ रही है आपके वहाँ पे भी आती होगी में रेको नहीं पता नीचे comment के अंदर बताओ आपके महाँ पे कितनी स्पीड आती है, आपने जो plan लगवा रखा है, वो कितनी रुपेगा लगवा रखा है, और कितनी स्पीड आती है, और किस company का है, क्या आ उसे satisfy हो या फिर नहीं हो, मैं उपर एक poll डालता हूँ, महाँ पे मुझे बताना, currently आप कितने MBPS का plan लेके बैठ है दोस्तों ग्रूप के अंदर बैट के इसके बेरें डिस्कस करो कि आना या टेक्नोलोजी ऐसे होने वाली है और जब दो साल के बाद चीज़ अकम्पलिश होगी न तो आपको ही लगेगा यार मैं पहले ही सभी प्रेडिट कर रखा था तो दोस्तों बाई गुड़नाइट जब या वीडियो को देख रहे हैं